समके सोनितपूर जीले के अंतरगत 13 मार्च 2022 को मोना बाग चाय बगान में बिश्य हिंदू परिश्यत की और से लगभग 500 मरीजों से भी अधिक लोगों का जांच तथा तवा के माध्धन से सस्त समाज का निर्मान हो सके इस सेवा का बर्त लेकर बिश्य हिंदू परिश्यत स सन 1904 से ही सेवा करिय कर रहा है इस निसुल्ख सस्त सिवीर के मुख अतिती तता उधगाटन करता विश्य हिंदू परिश्यत के राश्टिय मंत्री श्री देव जी भाई रावत के करकमलत्वारा हुआ साथ ही परांध के सह संपादक शिरी बर्जर्जुती शर्मा दूर्गा बाहीनी परांध की सह सेय जी का शिरीमति रूपाली गवाला शाथ ही बीभाग संहाटरमन्टी श्रीमान शशिकांथ पांड़े जी एवं सनिदपूर जीले के पदाधिकारी शिरीमति मुकूल माधपाल जी, दिनानात पांडे जी, अजित बरुवा जी, बजंदल सहिजक गोतम कर, सुरज बरुवा, सुनाईदास अभिशेक रवी, भाटी, पंपल बोरा, बिपलब सरकार, सहीरगी भुमिका में शिरी बिक्रम दाज जी और टी गार्डन के प्रभंदक शिरी अमन प्रित सिंधुजी, सवाराम ताती, लक्षमन ताती, अविन ताशा, आधी कहरेकर्तागन उपस्तित रहे इसको सर्ण और किस तरह से बढ़ावा दिया जा सकता है? बेटी हमारे समाज की धरोहर है, इसकी रक्षा भी होनी चाहिए और बेटी को पढ़ा कर सिक्षित करकर संसकारित करकर आजकल जो लव जिहाद चलता है उसमें हमारी बेटी की रक्षा करने का भी प्रया समय करना है बेटी पढ़ेगी तो पूरा परिवार पढ़ेगा, पूरा परिवार सिक्षित होगा, पूरे परिवार में उसका बहुत बड़ा युगदान होगा इसलिए बेटी को पढ़ाना जरूरी है बेटी की पढ़ाई के साथ साथ उसको संस्कारित करना उसको सुरक्षा करना अभी का भी काम हमारी दूरगावाहे लिए महिला हुआ के द्वारा विश्वय ने पर सितने द्वारा चलता है